हेलो गईज वलकम बैक टू माई न्यू वीडियो तो गईज ये वीडियो करन ओजला सर की ड्रोइंग का पारट 2 है एंड गईज इससे पहले हमने पारट 1 में ग्रिड मेथट का यूज करके कम्प्लीट आउटलाइन को ड्रो करके दिखाया था गईज अगर आप लोगोंने अभी तक आउटलाइन की वीडियो नहीं देखी है तो नीचे डिस्क्रिप्सन में लिंक दे दिया है आप लोग वहाँ से देख लेना अगर आप लोगों के पास केमलेन की सॉप्ट चार्कॉल पेंसिल नहीं है तो आप आर्टलाइन की ग्रिफाइट पेंसिल 8B एंड 10B पेंसिल का भी यूज कर सकते हो चार्कॉल पेंसिल से कमप्लीट हेर में सेड कर लेने के बाद अब मैं सिंपली मेकप ब्रसका यूज करके हेर्स के डिरेक्शन में ही हलके हांतों से ब्लेंड कर रहा हूँ कमप्लीट ब्लेंडिंग हो जाने के बाद अब रिफरेंस फोटो में जहां पर भी मुझे थोड़ी ज़दा और डार्क हेर दिख रहे हैं अम मैं सिंपली वहां पर दोबारा से केमलीन की सौट चार्कॉल पेंसिल का ही यूज करके सेड कर रहा हूँ अब किस दोबारा से भी केमलीन की सौट चार्कॉल पेंसिल से कमप्लीट सेड कर लेने के बाद इसे भी मैं पहले की तरह ही मेकप ब्रस का यूज करके ब्लेंड कर रहा हूँ कमप्लीट ब्लेंडिंग हो जाने के बाद अब मैं सिम्पली रिफरेंस फोटो में हाइलेट हेर को अच्छी तरीके से उब्जर रहा हूँ इसके बाद अब मैं फेस में सेड करने के लिए बिल्कुल वैसे ही सबसे पहले रिफरेंस फोटो में डिर्क इरियाज को अच्छी तरीके से उब्जर करके सिम्पली केमलीट की सौप्ट चार्कॉल पेंसिल का यूज करके सेड कर रहा हूँ आई में कम्प्लीट सेड कर लेने के बाद अब मैं सिम्पली मेकप ब्रेस और ब्लेंटिंग स्टंप का यूज करके कम्प्लीट आई में ब्लेंड कर रहा हूँ एंड गईज इसके बाद हम मैं सिंपली रिफरेंस फोटो में लाइट एंड डायर की दियास को अच्छी तरीके से अब्ज़र करके सिंपली कम्प्लीट फेस में सेट करने के लिए मैं मेकेनिकल पेंसिल का यूज कर रहा हूँ कर रहा हूँ कर रहा हूँ मेकेनिकल पेंसिल से कम्प्लीट फेस में सेट कर लेने के बाद अब मैं सिंपली मेकप प्रिस का यूज करकी कम्प्लीट फेस में हलके हांतों से ब्लेन्ड कर रहा हूँ अब मैं पेस में सिंपलीट लाइन की फोर्वी ग्रेड की पेंसिल का यूज करकी जहां पर भी थेस में हूँ थोड़ी जदा डायर के रियाज हैं मैं सिंपली वहाँ पर सेट कर रहा हूँ एंड केस इसे भी मैं पहले की तरह ही मेकप प्रिस का यूज करके कम्प्लीट पार्ट में ब्लेंड कर ले रहा हूँ तो कैस इसके बाद हमें बीर्ड एंड मोस्टैचे में सेड करने के लिए केम्पलीट की सॉप्ट चर्कॉल पेंसिल का यूज करके बीर्ड एंड मोस्टैचे के डिरेक्शन में ही सेड कर रहा हूँ बीर एंड मोस्टैचे में कम्प्लीट सेड कर लेने के बाद अब मैं सिंपली मेकप ब्रिस का यूज करके इसे भी मैं कम्प्लीट ब्लेंड कर रहा हूँ कम्प्लीट ब्लेंडिंग हो जाने के बाद अब मैं सिंपली रिफरेंस पोटो में कम्प्लीट फेस में हाइलेट एरियास को अच्छी तरीके से अब्सवर करके सिंपली नीडर डिरेजर एंड टॉमबो मोने जीरो डिरेजर का यूज करके हाइलेट कर ले रहा हूं बार टॉमबो में झाल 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 झाल